जैजै स्री राधे कृष्णा जनमत की भुकार निव चैनल में आप सभी दर्सुकों को हर्दिक स्वागत है आईए जानते हैं क्या कहते हैं आज आपके भाग के सिता रहे हैं ओम स्वस्तिस्त्री ग्रेशा यर्महा आईए चर्चा करते हैं तारीक सोला दो दो हजार चोवीज बारह राशियों के विशाय पर सबसे पहले मेरिस मेरिसरा जिवारे भिक्ति आज आप नौकरी सरकारी से संबंदत कोई भी योजना आपके मन में आएंगी आप उसकार को संपन कर सकते हो और आज का दिन आपके लिए 85% सरिष्ट और उत्तम रहने बाला है दोसरी रासी है वरख वरख रासी बाले विक्ति आज आप घर परिवार बालों की जम्मेदारी को लिबा सकते हो स्वास्त उत्तम रहेगा और करियर को लेकर कोई नया काम भी सुरू कर सकत हो तीस्तरी रासी है मिथन मिथन रासी बाले विक्ति आज आप के लिए मांगले कोई सुचना प्राप्त होगी विभाय त्यादी से संबंद अत्वा कोई शुबकार से संबंद चौथी रासी है करक करक रासी बाले विक्ति या करक लगन बाले जातक आज आप भग का उदय नैपत की प्राप्ति हो सकती है पाच्वरासी ये सिंग, सिंगरासी बाले विक्ति आज के लिए आपको कोई ऐसे ब्यत्ति के माध्यम से जुल सकते हो जो की कोई बड़ी सिखर की ओर जा सकते हो या अटका हुआ काम आपका बरसों का पड़ावा है संपन होगा चट मिरासी कन्या, कन्यारासी बाले विक्ति, स्वास्त उत्तम होगा इस्त्री पक्से कलह की स्थिति किसी बात को लेकर अनयस अचानक बलग सकती है शात मिरासी है तुला, तुलारासी बाले विक्ति, स्वास्त उत्तम होगा मान सकतना आप बेचेनी किसी बात को लेकर दिन में रह सकती है आठी रासी विर्ष्चेक विर्ष्चक रासी वाले व्यक्ति कृष्ची भूमियाजी से संबंदित आप व्यापार करते हैं या पिलोटिंग का कार सरिष्ट और उत्तम रहने बाला है नबं मरासी धनू धनू रासी वाले व्यक्ति स्वास्थ कृफ्म होगा दुकान ब्यापार इत्यादी जू भी आप करते हो वह है स्रिष्ट और उत्तम रहने बाला है जसम रासी मकर मकर रासी वाले वेक्ति भाग का उदैले पत्ः कि प्राप्ति इस्थानंत्रन की योग से योग बन सकते हैं ग्यारमी रासी है कुम, कुम रासी बाले विक्ति आज आप कोई कंक्रीट उद्यों जगत आदी से संबंदे ब्यापार करते हैं तो सफल होंगे या आप कृशर या ट्रक इत्यादी मोटर वाहन से संबंदे ब्यापार करते हैं तो स्रेश्ट तम रहने बाला है बारमी रासी है मीन, मीन रासी बाले विक्ति आज विध्याध्यन सरकारी छेत्र से सफलता हाथ लग सकती है अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो किर्पया चैनल सब्सक्राइब कर लें लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ नमस्कार